तो बच्चों, मैं आज आप लोग को CIRCUM-CIRCLE बनाना सिखा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। CIRCUM-CIRCLE बनाने के लिए सबसे पहले मैं तो आपको एक एग्जांपल से बता दे रहा हूँ, इक्वेटर, इक्विलेटरल ट्रायंगल के एग्जांपल से। आप और भी किसी आइसोसेलेस या और स्केलेटन ट्रायंगल से भी बना सकते हैं। ओके, चलिए तब शुरू करते हैं। इक्वेटोरियल ट्रायंगल से बनाने के लिए मैं सिक्स सेंटीमीटर का लेंथ ले रहा हूँ, आप कोई और भी ले सकते हैं। ओके, तो यही सेम लेंथ लेके मेज़र करके हम लोग यहाँ हॉरिजॉन्टली इसको ड्रॉ करेंगे। ये जो मैंने यहाँ लेंथ खींचा है ये एक्चुअली आर्क लेने के लिए मैंने खींचा है। ओके, तो चलिए देखिए यहाँ पर रख के ये आर्क हम लोग मेज़र कर लेते हैं। ओके, यहाँ से कट कर दीजिए आप। देखिए एकदम सिक्स सेंटीमीटर में कटा ना, वही लेंथ लेके, क्योंकि इक्वेटोरियल ट्रायंगल है तो तीनों साइड हम लोग को सिक्स सेंटीमीटर ही रखना है, इसीलिए वही आर्क का मेजरमेंट से हम लोग बोथ साइड से आर्क को इंटरसेक्ट कर देंगे और जिस पॉइंट पे वो आर्क इंटरसेक्ट होगा उससे दोनों अपोजिट साइड में लाइन टान देंगे। अगर आप लोग चाहें कि मैं कैसे चेक करूं कि मेरा इक्वेटोरियल जो ट्रायंगल बनाया है वो उसका तीनों लेंथ सिक्स सेंटीमीटर है कि नहीं, तो आप इसको मेज़र कर सकते हैं, देख सकते हैं। देखिए ये भी सिक्स सेंटीमीटर है, ये भी आपका देख लीजिए सिक्स सेंटीमीटर है, और इधर तो, तो मैंने मेजर करी के सिक्स सेंटीमीटर लाइन टाना था। ओके, देख लीजिए। आप मेजर कर, मेज़र अगर आप पहले दूसरे बार आप बनाने, बनाने, बना रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तो आप मेज़र कर लेंगे, यही आप लोग के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओके, नाउ हम लोग क्या करेंगे, बाइसेक्ट करने के लिए हम लोग जो लेंथ को मान लीजिए सिक्स सेंटीमीटर, इसको हम लोग बाइसेक्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो ये इक्वेटोरियल ट्रायंगल का मैं नाम दे देता हूँ। ओके, मैंने ए बी सी दे दिया, आप कुछ भी दे सकते हैं। ओके, तो हम लोग किसी भी दो लाइन को लेके बाइसेक्ट कर सकते हैं, इसको इसको या इसको इसको या इसको इसको। ओके, तो मैंने सोचा है कि मैं इसको और इसको लेके इंटरसेक्शन करूँगा। ओके, तो देखिए आगे क्या होता है।
किसी भी लाइन को बाइसेक्ट करने के लिए उसका जितना लेंथ होता है सिक्स सेंटीमीटर यहाँ है तो उसका थ्री हाफ है, तो हाफ से थोड़ा ज़्यादा लेंगे। तो वो तो आप अपने अंदाज से देख रहे हैं कि ये हाफ से थोड़ा ज़्यादा है। लेके एक आर्क यहाँ टानेंगे और वैसे ही सेम लेंथ एक आर्क यहाँ, और उसके अपोजिट साइड से उस आर्क को आप इंटरसेक्ट कर देंगे। देखिए बिल्कुल आराम से करिएगा, हड़बड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ छोटा पड़ गया तो उससे कोई मतलब नहीं है, आप बस इस आर्क को ऐसे बढ़ा सकते हैं। देख लीजिए जैसे मैंने किया। ओके ना हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों लाइन को एकदम अच्छे से मिला देंगे। देखिएगा इंटरसेक्शन पॉइंट से ही मिलना चाहिए। ओके ठीक है, तो आप यही लेंथ लेके यहाँ भी हाफ से ज़्यादा लेके काट सकते हैं, काटिए। अब यहाँ भी आप, ओ सॉरी, देखिए आपको जो नीडल है कॉम्पास का उसको स्टेबल करके रखना होगा, नहीं तो आपके कंस्ट्रक्शन रॉन्ग हो सकती है। ओके, अब इसके अपोजिट साइड से भी आप कट कर दीजिए। जैसे कि मैंने कहा था कि मैं इन दोनों लेकर पॉइंट को लेकर कंस्ट्रक्शन करूँगा, मैंने बिल्कुल वैसा ही किया है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब इसको भी उसी तरह जैसे फर्स्ट लाइन को मैंने इंटरसेक्ट करने के बाद जैसे ज्वाइन किया था उसी तरह इसको भी ज्वाइन करा दूंगा। अब आप लोग को मेन काम देखना है, जिस बोर्ड नहीं होना कैसे, ठीक है। तो आप लोग को एक मेन चीज़ जो देखना है वो ये है कि जिस लाइन पे, जिस पॉइंट पे दोनों लाइन इंटरसेक्ट हुआ है वहाँ पे एक तो डॉट ऐसे कर लीजिए, हाईलाइट कर दीजिए एक डॉट को। देखा, तो हाईलाइट करने के बाद हम क्या करेंगे, इस पॉइंट का एक अपने हिसाब से नाम दे देते हैं। मान लीजिए मैंने ओ दिया। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट से किसी भी, देखिएगा आप किसी भी तीनों पॉइंट पे किसी भी तरह पे ये ले लीजिए, लेंथ ले लीजिए। मैंने यहाँ से ले लिया। ओके, और इसी लेंथ को लेके, इसी आर्क को लेके हम यहाँ से एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। ध्यान से देखिएगा। ओके, आपका सर्कल देख लीजिए, आपको परफेक्शन दिख रहा है इसमें, देख रहे हैं ये तीनों एजेस में, तीनों वर्टिसेस का ट्रायंगल का वर्टिसेस में ये सर्कल ये हो रहा है, टेंजेंशियली पूरा एकदम बन रहा है। ओके, तीनों को लेके टच करते हुए जा रहा है, देखें तो ठीक है। ये हमारा बन गया CIRCUM-CIRCLE, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इन सर्कल बना के बताऊंगा। ओके।